अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफा ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं chicken in black pepper sauce, Chinese style है ये। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है 250 ग्राम चिकन बोनलेस। मैंने थाई पोर्शन ली, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। और मैंने मीडियम पीसेस किए और थोड़े चपटे रखे हैं, आप छोटे पीस भी कर सकते हैं। इसकी चर्बी निकाल ली है और दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए मैंने 10 मिनट साइड पर रख दिया था। अब एक बड़े से बाउल के अंदर डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, या स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए। एक अंडा मैं यहाँ फोड़ कर डाल देती हूँ। तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्नस्टार्च भी डाल दीजिए। बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दीजिए और मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए ढककर फ्रिज में रख दीजिए। आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं। आधे घंटे के बाद कढ़ाई के अंदर तेल गरम कर दीजिए। तेल अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर वेल कोट करी हुई चिकन के पीसेस डालते जाएं। बहुत ज़्यादा मत डाल दें, फ्यू एट ए टाइम डालिएगा। अच्छा, अब यहाँ पर ये है ना कि कुछ आधे एक मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। जब अच्छी पीछे कोटिंग वेल फॉर्म्ड हो जाए तो इसे उलट पलट करते हुए आप चाहें तो मीडियम आंच पे या फिर मीडियम से हल्का आप स्लो भी करेंगे ना तो भी चलेगा। उसमें आप फ्राई कर लीजिए तकरीबन छः सात मिनट तक, बार बार चलाते रहिएगा। जब छः सात मिनट हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर छन्नी के ऊपर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे चिकन पीसेस को बैचेस में फ्राई कर लीजिए। अच्छा, अगर आप आधा किलो चिकन की बना रहे हैं तब भी आप अंडा एक ही डालिएगा। हाँ, चलिए मैंने सारे बैचेस के अंदर फ्राई कर लिया और बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं। अगर एक भी खा के देखोगे ना बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, टेस्ट में बढ़िया है। तो चलिए इन्हें साइड पर रखते हैं और अभी इस पर सॉस बना लेते हैं। एक कढ़ाई या फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और उसमें दो टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए। तेल यही वाला था जो मैंने अभी जिसमें फ्राई किया है और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर आधे मिनट तक फ्राई कीजिए। इसी दरमियान में मैं डाल देती हूँ दो मिर्चियों को बारीक काट कर, आप अपने स्वाद अनुसार हरी मिर्चियाँ ले सकते हैं। ये है प्याज और शिमला मिर्च तीन टाइप के और थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियंस मैंने बारीक काट कर रखी है। प्याज ना एक मीडियम साइज़ की है और तीनों शिमला मिर्च ना मैंने आधी आधी ली है, लेकिन ऐसी आप देख सकते हैं स्क्वायर शेप्स में तीनों चीज़ों को काट लीजिए और डाल दीजिए इसके अंदर, तेल के अंदर, और इसे भी हाफ मिनट के लिए फ्राई कीजिए। जब हाफ मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच। यहाँ पर मैंने आधा कप पानी डाला है। आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए और आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर डाल दीजिए। डेढ़ छोटा चाय का चम्मच लाइट सोया सॉस डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम आंच कर कर इसे एक बार चला लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। अच्छा, मुझे हरी मिर्चियाँ थोड़ी कम लगी तो मैंने एक वापस डाली है, स्पाइसी हो जाएगा तो आप आपके हिसाब से डालिएगा।
अब आपके पास ऑयस्टर सॉस हो ना तो डेढ़ टेबल स्पून ऑयस्टर सॉस डाल दीजिए, मेरे पास नहीं है। अब आप उसका सब्सटीट्यूट ये है कि आप डेढ़ टेबल स्पून फ़िश सॉस डाल सकते हैं। फ़िश सॉस नहीं है तो आप वो डाल सकते हैं, होजन सॉस आता है डेढ़ टेबल स्पून वो डाल सकते हैं। मेरे पास इनमें से कोई भी सॉस नहीं था तो मैंने डेढ़ के बजाय एक table spoon light soya sauce डाला है। अब आप एक के बजाय टेबल स्पून के बजाय डेढ़ table spoon light soya sauce डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी सी बारीक कटी हुई स्प्रिंग ऑनियंस डाल दी है। अब उबाल आ जाए तो कॉर्नफ्लावर की स्लरी डाल दीजिए। इसमें कुछ नहीं है, एक छोटा चाय का चम्मच कॉर्न स्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर है, तीन टेबल स्पून पानी के अंदर मैंने घोल बना लिया था और इसमें डाल दिया। अब चूल्हा मीडियम पर ही है, इसे मिक्स कर लीजिए और हल्का सा आपको लगे ना कि थिक हो रहा है तो थोड़ी सी मैं फिर से बारीक कटे हुए स्प्रिंग ऑनियंस डाल देती हूँ। इसे एक बार चला लीजिए और जो चिकन हमने पीसेस साइड पर रखे हैं वो सारी डाल दीजिए। देखिए थोड़ा थिक हो गया ना, हल्का ही थिक हो गए तो चिकन के पीसेस डाल दीजिए। बार बार चलाते हुए टॉस कर लीजिए। तकरीबन हमें मीडियम आंच पर इसे थर्टी फोर्टी सेकेंड्स ही इसे चलाना है और पकाना है। बस थर्टी फोर्टी सेकेंड्स हो जाए। मैं यहाँ पर बीच में ही यहाँ आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर फिर से डाल रही हूँ। एंड में डालना है क्योंकि ये मिर्चों का सॉस है तो उसका स्वाद आना चाहिए। फिर से मैंने थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियंस डाली है, अच्छे से मिक्स हो गया और आप देख सकते हैं हल्की हल्की थिक ग्रेवी दिख रही है। बस वहाँ पर चूल्हा कर दीजिए बंद। तीस चालीस सेकेंड हो गए। अब इसे गर्मा गर्म एक प्याले में निकाल लें और सर्व करें। तो ये बन गया है हमारा मज़ेदार सा delicious super tasty chicken in black pepper sauce Chinese style. तो आपने देखा बहुत ही इजी, झटपट है और टेस्टी भी है। इसी तरीके से मैंने खूब सारी इंडो चाइनीज़ की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड किए। आप लोगों के लिए सारा प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अच्छा, आप ऊपर से थोड़े से स्प्रिंग ऑनियंस फिर से जो पत्तियां हैं उससे गार्निश कर लें और गर्मा गर्म सर्व कर लें। ये रेसिपी के अंदर आप हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालिएगा।
तो है ना मज़ेदार आज की रेसिपी। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।